मैं वेल्लोर का सीएमसी हॉस्पिटल में दिखाना चाहता हूँ, एक अच्छा खासा डॉक्टर को दिखाना चाहता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं जानना चाहता हूँ कि वेल्लोर में सीएमसी हॉस्पिटल का सबसे बेस्ट डॉक्टर कौन सा है, कौन सा डॉक्टर को दिखाए, जनरल डॉक्टर या तो फिर प्राइवेट डॉक्टर। सो दोस्तों, इसको लेकर आप लोगों का मन में ढेर सारा कॉन्फ्यूजन होता है, आप लोग मुझे बार बार पूछते थे, इसलिए आज के इस वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताऊंगा वेल्लोर में सीएमसी हॉस्पिटल का सबसे बेस्ट डॉक्टर कौन सा है, कौन सा डॉक्टर को दिखाना है, जनरल डॉक्टर या तो फिर प्राइवेट डॉक्टर, जनरल डॉक्टर का क्या क्या फीचर्स है, प्राइवेट डॉक्टर का क्या क्या फीचर्स है। और इस वीडियो का लास्ट में मैं आप लोगों को एक फाइनल डिसीजन दूंगा कि कौन सा डॉक्टर को दिखाने में सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा आप लोगों के लिए। इसलिए आज के इस वीडियो का लास्ट पार्ट को आपको ज़रूर से ज़रूर देख के जाना है, काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव नॉलेज आप लोगों को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर शुरू करने से पहले दोस्तों, आप सभी के पास एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, बेल आइकॉन को ऑल प्रेस कर देना और इस वीडियो को साथों साथ लाइक भी कर देना। सो हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, मेरा नेम है अंजन महांती और आप देख रहे हैं medical solver यूट्यूब चैनल। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, बहुत दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैंने सब कुछ डिटेल्स में फुल्ली एक्सप्लेन किया था इस टॉपिक के बारे में, वेल्लोर में सीएमसी हॉस्पिटल का जनरल डॉक्टर और प्राइवेट डॉक्टर के बारे में। लेकिन इस चैनल पर ढेर सारा न्यू सब्सक्राइबर आया है जिसको नहीं पता होगा शायद, और आप लोगों को भी शायद नहीं पता होगा, जिसकी वजह से आप लोग मुझे बार बार कमेंट करते थे, इसलिए आज के इस वीडियो बना रहा हूँ। सो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे वेल्लोर में सीएमसी हॉस्पिटल का जनरल डॉक्टर्स के बारे में। देखिए, जनरल जो डॉक्टर्स होता है यहाँ पर खास करके जो पोर लोग होता है, उसके बाद जो मिडिल क्लास फैमिली होता है उसके लिए खास करके बनाया गया है। यहाँ पर जो डॉक्टर्स का विजिट होता है बहुत ही कम होता है, कम प्राइस में आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं। जो रिपीट अपॉइंटमेंट होता है उसके बाद दोबारा तीसरा बार आप डॉक्टर को दिखाना चाहते हैं, वो भी बहुत ही कम प्राइस होता है। लेकिन यहाँ पर और एक कंडीशन है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा जूनियर डॉक्टर देखने को मिलता है, क्योंकि वेल्लोर में सीएमसी हॉस्पिटल का बहुत सारा जूनियर डॉक्टर होता है, सीनियर डॉक्टर होता है, लेकिन जूनियर डॉक्टर, ये जो जनरल डॉक्टर है, यहाँ पर जूनियर डॉक्टर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है और सीनियर डॉक्टर बहुत ही कम देखने को मिलता है। सीनियर जो डॉक्टर होता है कभी कभी ऑल्टरनेटिव करके बैठते हैं। और यहाँ पर और एक कंडीशन है, यहाँ पर आपको डॉक्टर का टाइम का हिसाब से आपको चलना पड़ता है, आप एक्स्ट्रा टाइम नहीं ले सकते हैं। यानी कि कुछ पेशेंट चाहता है वेल्लोर में सीएमसी हॉस्पिटल में डॉक्टर को दिखाने के लिए थोड़ा टाइम लेना चाहता है, लेकिन यहाँ पर डॉक्टर का टाइम का हिसाब से आपको चलना पड़ता है। सो दोस्तों, ये है वेल्लोर में सीएमसी हॉस्पिटल का जनरल डॉक्टर, यानी कि कैटेगरी जो होता है जनरल कैटेगरी होता है। उसके बाद हम बात करेंगे वेल्लोर में सीएमसी हॉस्पिटल का प्राइवेट डॉक्टर के बारे में। देखिए, प्राइवेट डॉक्टर जो होता है, यहाँ पर एक कंडीशन है कि यहाँ पर जो फीस होता है डॉक्टर का थोड़ा हाई होता है, ज़्यादा होता है।
और यहाँ पर और एक कंडीशन है, यहाँ पर सीनियर डॉक्टर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। जूनियर डॉक्टर बहुत ही कम बैठते हैं, लेकिन जूनियर डॉक्टर कभी-कभी ऑल्टरनेटिव करके भी बैठते हैं, लेकिन सीनियर डॉक्टर यहाँ पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। और यहाँ पर क्या होता है कि और एक जो खासियत बात यह है, यहाँ पर आप एक्स्ट्रा टाइम ले सकते हैं। डॉक्टर जो टाइम देता है उस टाइम का अलावा आप एक्स्ट्रा टाइम ले सकते हैं, क्योंकि कुछ पेशेंट चाहता है वेलोर में सीएमसी हॉस्पिटल में एक्स्ट्रा टाइम लेना चाहता है, उसका प्रॉब्लम डॉक्टर को शेयर करना चाहता है डिटेल्स में, इसलिए आप एक्स्ट्रा टाइम ले सकते हैं। सो दोस्तों, जनरल डॉक्टर और प्राइवेट डॉक्टर का कुछ इस तरह का अंतर है। जनरल और प्राइवेट है, लेकिन यह है जनरल और प्राइवेट डॉक्टर, लेकिन इसके अलावा डॉक्टर को दिखाने के बाद अगर आप लोगों को पेशेंट को एडमिट करना है, उसके बाद डायलिसिस करना है, केमो देना है, ऑपरेशन करना है, तो उसके अंदर भी जनरल और प्राइवेट वार्ड होता है। आप अपना मर्जी हिसाब से ले सकते हैं। लेकिन मैंने आज के इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दी है जनरल डॉक्टर और प्राइवेट डॉक्टर का फीचर्स के बारे में। सो दोस्तों, अभी मैं आप लोगों को एक फाइनल डिसीजन दूंगा। देखिए, फाइनल डिसीजन ये है कि अगर आपके पास पैसे का प्रॉब्लम है, आप मिडिल क्लास फैमिली से हैं या तो फिर गरीब फैमिली से हैं, और आप आपका प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा वाइटल नहीं है, और आप आप डॉक्टर का टाइम का हिसाब से आप चलना चाहते हैं, तो आप जनरल डॉक्टर को दिखा सकते हैं। उसके बाद अगर आपके पास पैसा का प्रॉब्लम नहीं है, आप सीनियर डॉक्टर को दिखाना चाहते हैं, आपका बहुत ही ज़्यादा वाइटल प्रॉब्लम है और आप एक्स्ट्रा टाइम ले सकते हैं, लेना चाहते हैं, तो आप प्राइवेट डॉक्टर को दिखा सकते हैं। सो दोस्तों, कुछ इस तरह का जनरल और प्राइवेट डॉक्टर है। आप अपना मर्जी हिसाब से आपका जिस तरह का क्वेरीज है, जिस तरह का प्रॉब्लम है, उसका हिसाब से आप ले सकते हैं। सो दोस्तों, यहाँ पर उम्मीद है कि आप लोगों को कॉम्प्लीटली जानकारी मैंने दे दी है और आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। लेकिन दोस्तों, इसको लेकर थोड़ा सा भी अगर कन्फ्यूजन होता है तो आप इसी वीडियो का कमेंट सेक्शन में आप मुझे कुछ सवाल पूछ सकते हैं। और दोस्तों, वैसे भी अगर आप मेरे साथ चैट की द्वारा बात करना चाहते हैं, कुछ सवाल पूछना चाहते हैं, तो आप हमारा इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का आईडी है at the rate medical solver और इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.